Hi guys, I am Drx Yashpal Patel and welcome back to our YouTube channel Pharmacure. आज हम काफ़ी इंटरेस्टिंग टॉपिक्स पर बात करने वाले हैं एंड काफ़ी डाउटफुल टॉपिक्स पर बात करने वाले हैं। देखिए, कई लोगों के मन में यह डाउट होता है कि जो अभी bird flu फैल रहा है, मीन्स जो bird flu का वायरस जो स्प्रेड हो रहा है, काफ़ी तेज़ी से स्प्रेड हो रहा है, जिसकी वजह से पक्षी पक्षी मर रहे हैं, पक्षियों कई पक्षियों की जान चली गई और कई Poultry फार्म को भी बैन कर दिया गया है। तो ऐसे में कई व्यक्तियों के मन में यह डाउट होता है, क्या क्या कभी चिकन या एग खाने से भी bird flu फैलता है? क्या chicken egg खाने से bird flu फैल सकता है? क्या कारण है कि chicken egg खाने से bird flu फैल रहा है? तो आज हम इसी टॉपिक्स पर डिस्कस करेंगे एंड सभी डाउट्स को क्लियर करेंगे कि क्या chicken egg खाने से bird flu फैल सकता है, क्या कि, किसी अन्य पक्षी को खाने से भी bird flu फैल सकता है। तो हम इस बारे में डिटेल में डिस्कस करेंगे। देखिए, सबसे पहले हम जान लेते हैं कि जो bird flu है वह एक पक्षियों से पक्षियों में होने वाली एक बीमारी है, मीन्स पक्षियों से पक्षियों में संक्रमण के द्वारा फैलने वाली एक बीमारी है। लेकिन यदि पक्ष, उस संक्रमण पक्षी के कांटेक्ट में यदि कोई व्यक्ति आता है तो वह बीमारी उस व्यक्ति को भी लग जाती है। मीन्स avian influenza जो डिसीज है, जो कि संक्रमण बीमारी है, जो पक्षियों पक्षियों के द्वारा पक्षियों में फैलती है। तो यदि ऐसे व्यक्ति जो पक्षियों के संपर्क में आ जाएं, जो व्यक्ति जो पक्षी संक्रमित हैं avian influenza या H5N1 से ऐसे पक्षी संक्रमित हैं, यदि ऐसे पक्षियों के कांटेक्ट में यदि व्यक्ति आ जाता है तो यह यह संक्रमण व्यक्तियों में भी इजीली ट्रांसफर हो जाता है और इजीली यह व्यक्तियों में भी, मनुष्यों में भी यह इजीली संक्रमण फैल सकता है और यह काफी तेजी से व्यक्ति की हालत को बिगाड़ता है और ऐसे व्यक्ति की जान भी जा सकती है। तो हम बात करने वाले हैं कि जब यह पक्षियों से पक्षियों में संक्रमण से फैल सकता है तो यह पक्षियों से मनुष्यों व्यक्तियों में भी फैल सकता है और व्यक्तियों में फैलता है तो क्या होता है, जब कोई व्यक्ति एग्स या चिकन खाता है, मीन्स मुर्गा अंडा खाता है, तो ऐसे व्यक्तियों में भी फैल सकता है क्या? तो हम इसी बारे में डिस्कस करेंगे। कई लोगों के मन में डाउट्स होता है, तो आज ये यह डाउट पूरी तरह से क्लियर हो जाएगा। देखिए, जो chicken egg खाने से कभी भी bird flu नहीं फैलता है यदि कुछ एहतियात बरती जाए तो। मीन्स जो chicken egg खाने से कभी bird flu नहीं फैलेगा यदि आप उसमें सावधानियां बरतें तो आप कभी भी chicken egg खाने से कभी भी bird flu नहीं फैल सकता है, bird flu स्प्रेड नहीं हो सकता है यदि उसमें कुछ आप सावधानियां बरतें तो। अकॉर्डिंग टू WHO, यदि चिकन या एग्स को अच्छी तरह से पकाया जाए, उसे अच्छी तरह से उबाल कर खाया जाए, उबाल कर मीन्स अच्छी तरह से उसे पकाया जाए, तब इसमें जो जो प्रेजेंट H5N1 जो वायरस होता है वह पूरी तरह से नष्ट हो जाता है। मीन्स WHO का कहना है यदि किसी भी किसी भी मांस को या चिकन या एग को अच्छी तरह से पकाया जाए, मीन्स यदि आप कोई भी मांस खा रहे हो या कोई भी चिकन या एग खा रहे हो तो, तो उसके लिए आपको यह सलाह ज़रूरी है कि आप उसे अच्छी तरह से गर्म करें, अच्छी तरह से उसे पकाएं। अप्रॉक्स सेवेंटी, सेवेंटी सेल्सियस पर आप उसे गर्म करें, सेवेंटी, सेवेंटी सेल्सियस के आगे ही उसे पकाएं। जैसा कि WHO का कहना है कि यदि मांस, अंडा या चिकन को अच्छी तरह से पकाया जाए, मीन्स 70 डिग्री सेल्सियस से ऊपर गर्म किया जाए, तो इसमें जो उपस्थित H5N1 जो वायरस होता है वह avian influenza वायरस पूरी तरह से नष्ट हो जाता है और किसी प्रकार का कोई बर्ड फ्लू, avian influenza नहीं फैलता है। आप देख ही रहे होंगे कि बर्ड फ्लू जो फैल रहा है वह कई बार कई जगह देखने को मिल रहा है, कई जगह सुनने को मिल रहा है कि कई poultry फार्म भी बंद कर दिए गए हैं, जो अंडा चिकन्स का जो मार्केट्स होते हैं उनको भी बैन कर दिया गया है, कुछ दिनों के लिए उनको भी बैन कर दिया गया है। तो I hope कि आप पूरी तरह से समझ चुके होंगे कि हमें किस पर, किस हिसाब से एहतियात बरतनी है, क्या-क्या सावधानी रखनी है कि हम कैसे अंडा, मांस या कोई भी चिकन को हम कैसे खा सकते हैं। मेरा तो कहना है कि जब तक यह बीमारी चल रही है, बर्ड फ्लू जब तक है, मीन्स जब तक कि पूरी तरह से नष्ट नहीं हो जाता है तब तक आप इन सबको थोड़ा कुछ दिनों के लिए आप बंद कर दें, हो सके तो आप बिल्कुल भी ना खाएं। लेकिन यदि आप खाते हैं तो आपको WHO की गाइडलाइंस का पालन करना है, आपको एहतियात बरतनी है, आपको सावधानी रखनी है कि आप यदि खाते हैं तो आपको पूरी तरह से अच्छी तरह से इसको पकाकर खाना है। 70 डिग्री सेल्सियस से ऊपर टेम्परेचर आप पर आपको गर्म करना है, 70 डिग्री सेल्सियस से ऊपर पर आपको इन्हें पकाकर खाना है ताकि उसमें उपस्थित H5N1 virus है जो वह पूरी तरह से नष्ट हो जाए और बर्ड फ्लू का खतरा कम हो सके। लेकिन यदि वह मांस, चिकन या अंडा अच्छी तरह से नहीं पकाया जाए या अध पका या कच्चा मांस यदि कोई व्यक्ति खाता है, अध मीन्स कभी-कभी क्या होता है हम उसे अच्छा नहीं पकाते, उसे अच्छा एक प्रॉपर टेम्परेचर प्रोवाइड नहीं कराते, अच्छी तरह से नहीं पकाते हैं, अध पका रह जाता है या कच्चा रह जाता है, और ऐसे में यदि वह मांस खाया जाए या चिकन या एग खाया जाए तो ऐसे में वह H5N1 virus नष्ट नहीं हो पाता है और वह वायरस बर्ड फ्लू सर्कुलेट हो जाता है। मीन्स यदि एहतियात ना बरती जाए, सावधानी ना रखी जाए, यदि किसी अंडा चिकन मांस को अच्छी तरह से नहीं पकाया जाए, 70 डिग्री सेल्सियस के टेम्परेचर से आगे उसे नहीं पकाया जाता है, अच्छी तरह से नहीं पकाया जाता है, जिसकी वजह से उसमें जो H5N1 virus होता है वह नष्ट नहीं हो पाता है और बर्ड फ्लू फैल सकता है। तो यदि एहतियात बरती जाए, यदि सावधानी से आप इस सब का सेवन करते हैं तो बर्ड फ्लू नहीं फैल सकता है। यदि आप एहतियात नहीं बरतेंगे, यदि सावधानी नहीं रखेंगे, यदि आप अधपका मांस खाएंगे, यदि अच्छे से नहीं पकाएंगे तो बर्ड फ्लू फैल सकता है। I hope कि आप पूरी तरह से समझ चुके होंगे कि बर्ड फ्लू कैसे फैल सकता है, क्या WHO की गाइडलाइंस है, WHO के अकॉर्डिंग बर्ड फ्लू कैसे फैलता है और अंडा या चिकन मांस खाने से बर्ड फ्लू फैलता भी है या नहीं फैलता है, आप पूरी तरह से समझ चुके होंगे। आई होप कि आप जब भी यदि चिकन या मांस अंडा कोई भी चीज़ खाएं तो उसे अच्छे से पकाएं, 70 डिग्री सेल्सियस के ऊपर टेम्परेचर पर उसे पकाएं ताकि उसमें उपस्थित H5N1 virus, avian influenza virus, वह पूरी तरह से नष्ट हो सके और बर्ड फ्लू फैलने से बच सकें। आई होप कि आपको यह वीडियो काफ़ी अच्छा लगा होगा और नॉलेजेबल भी रहा होगा। यदि आपको यह वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक कर दें एंड चैनल पर नए हो तो सब्सक्राइब करें। चलते मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए थैंक यू।